क्या बोले भैया dunki के बारे में। कई लोग अब तो सवाल उठा रहे हैं कि जब shah rukh khan की पिछली दो मूवीज ने इतना बड़ा कलेक्शन किया है कि भैया जवान ने हजार करोड़ कमाया, पठान ने हजार करोड़ कमाया, तो आखिर dunki क्यों कलेक्शन नहीं निकाल रही है? बड़ा सवाल उठ रहा है। सबसे बड़ी बात तो अब ये मीम्स भी निकल कर सामने आ चुके हैं कि shah rukh khan की तीसरी मूवी तो ऐसी कमबैक रही कि अब तो ऐसा लग रहा है कि rajkumar hirani को कमबैक करना पड़ेगा। हालांकि ये सारे मीम्स, ये सारी बातें वो लोग कर रहे हैं जिनको कि rajkumar hirani की ये मूवी समझ में नहीं आई है। मैं पसंद नापसंद की बात नहीं कर रहा हूं, मैं समझ की बात कर रहा हूं, जिन लोगों को ये मूवी समझ में नहीं आई। क्योंकि देखिए मूवी काफी अच्छी है, काफी विनम्र टॉपिक के ऊपर बनी है। हालांकि जो रिफ्यूजी रहते हैं उनको लेकर कई लोगों के अपने अपने मत हो सकते हैं और मेरा मत भी इसमें यही है। जैसे कि अभी भी फ्रांस में एक प्लेन पकड़ाया है भारत का, जिसमें करीब 301 यात्री सवार थे और उनमें से 276 यात्रियों को वापस भेज दिया गया है। कुछ एक को अभी वहीं पर रखा हुआ है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इसमें निकल कर आया है कि गुजरात का तो एक पूरा का पूरा गांव मतलब बाहर सेटल होने की तैयारी में था और वहां से भी करीब करीब 10 लोग अभी भी गिरफ्तार हुए हैं। तो एक ऐसे टॉपिक के ऊपर मूवी बनाना जिसमें कि लेकर हमको जागरूकता आना बहुत ज्यादा जरूरी है, ये एक बहुत बड़ा कारनामा है। और साथ ही साथ में मूवी जो है, मूवी टॉपिक के लिहाज से भी काफी ज्यादा अहम थी। क्योंकि देखिए जो लोग ये सोचते हैं कि नहीं विदेशों में जाकर हम बहुत अच्छा करेंगे, ऐसा करेंगे, वैसा करेंगे, मैं ये नहीं कहता कि लोग सफल नहीं होते, लेकिन जो लोग सफल होते हैं उनका जो रेट रहता है, जो रेशियो रहता है, वो काफी ज्यादा कम रहता है। तो ये एक सोशल मैसेज अच्छा दिया गया है, इसीलिए शायद लोगों को ये मूवी समझ में नहीं आ रही, क्योंकि ये जो साल गया है ये साल पूरी तरीके से मसाला एंटरटेनमेंट वाली मूवीज का गया है। खैर shah rukh khan को भी कोई ऐसी मूवी चाहिए थी अपने करियर में 2023 में जो ये बोल सके कि हाँ भैया shah rukh khan को नजर ना लगे, नजर का टीका लग गया एक तरह से मुझे तो लगता है dunki मूवी से। खैर अगर हम लोग कलेक्शन की बात करें तो यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कुछ कलेक्शन के बारे में जो कि काफी ज्यादा अहम रहने वाला है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है इस कलेक्शन के बारे में कि जो dunki का सातवें दिन का कलेक्शन है, हम उसके एडवांस बुकिंग की बात करेंगे, dunki के सातवें दिन के कलेक्शन की बात करेंगे और dunki के आठवें दिन के एडवांस बुकिंग के साथ में उसके प्रेडिक्शन की बात करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं dunki के सातवें दिन के कलेक्शन से। तो सातवें दिन का जो फाइनल कलेक्शन निकल कर आया था वो 2.44 करोड़ हुआ था। नंबर ऑफ टिकट सोल्ड की बात करें तो 1,14,000 करीब टिकट बिके थे और 9,904 इसकी टोटल स्क्रीन थी। बात करें इसके कलेक्शन की तो इसका कलेक्शन सातवें दिन काफी अच्छा आया है। सातवें दिन इसका कलेक्शन रहा है 9.75 करोड़ और एक हफ्ते के खात्मे के ऊपर अब इस मूवी का कलेक्शन पहुंच चुका है 150 करोड़ के लगभग। ये काफी अच्छा कलेक्शन। वहीं अगर हम बात करें इसके मंगलवार के कलेक्शन की, तो मंगलवार को इस मूवी ने ऑलमोस्ट 11.5 करोड़ का कलेक्शन किया था और 11.5 करोड़ के मुकाबले सातवें दिन मूवी का सिंगल डिजिट में आ जाना कहीं ना कहीं बुरा तो लगता है। हालांकि ये फाइनल डेटा नहीं है, कुछ समय बाद फाइनल डेटा भी निकल कर सामने आएगा तो उसके साथ भी आपके सामने हाजिर हो ही जाएंगे। तो ये सूरत हाल रहा है इसका 7 दिनों तक का।
और सात दिनों में मुझको ऐसा लगता है कि भाई इस मूवी ने काफी अच्छा कलेक्शन निकाला है। खैर यहां से आगे बढ़ने की हमारी इच्छा तो नहीं है, पर बढ़ जाते हैं। इच्छा इसीलिए नहीं है क्योंकि इस मूवी ने सात दिनों में डेढ़ सौ करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया है। और देखिए मूवी के जॉनर के हिसाब से, मूवी की लागत के हिसाब से तो भाई ये मूवी हिट हो चुकी है, तो ये तो कहना गलत होगा कि dunki जो है पिट गई। खैर बात करें आज की एडवांस बुकिंग के बारे में, तो भाई आज की जो एडवांस बुकिंग है वो काफी अच्छी जा रही है। अच्छा, आपको ऑक्यूपेंसी तो हमने बताई नहीं, तो ऑक्यूपेंसी और आपको बता दें इसकी ऑक्यूपेंसी आज सिर्फ नाइनटीन परसेंट गई है, वहीं सालार की इसके मुकाबले काफी अच्छी गई, तो ये नाइनटीन परसेंट की जो ऑक्यूपेंसी है काफी हद तक कम लग रही है। खैर अब बात करते हैं हम लोग आठवें दिन की एडवांस बुकिंग के बारे में। तो आठवें दिन की एडवांस बुकिंग काफी अच्छी हुई है, क्योंकि ये वर्किंग डेज की हम लोग बात कर रहे हैं, इसलिए हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि भैया यहाँ पर वर्किंग डे के लिहाज से ही हम लोग एडवांस बुकिंग भी देख रहे हैं। और ये अभी एक बहुत ही सिंपल पाथ के ऊपर चल रही है, ना तो इसमें बहुत ज्यादा बड़ा बदलाव देखने के लिए मिल रहा है, ना ही ऐसा हो रहा है कि नहीं भैया यहाँ पर तो एकदम ही कलेक्शन गिर गया, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। कल भी जब हम लोगों ने एडवांस बुकिंग की बात करी तब एडवांस बुकिंग जो थी वो one point seven, one point eight crore के आसपास ही थी, जहां तक अगर मैं सही बोल रहा हूं तो मुझे जितना ध्यान है। जी हाँ, कल जब मैंने आपको बताया तब भी ये वन पॉइंट एट करोड़ के आसपास थी, अभी भी ये वन पॉइंट सेवन करोड़ के आसपास ही है। और ऑब्वियस सी बात है, जहां तक मुझे लग रहा है कि जब तक डेटा निकल कर सामने आएगा तब तक ये कलेक्शन मतलब सवा दो करोड़ के लगभग हो चुका होगा। और नंबर ऑफ टिकट सोल्ड की अगर हम लोग बात करें तो अभी तो यहाँ पर एट्टी फाइव थाउजेंड दिखा रहा है, ये भी एक लाख से ज्यादा अपडेट आने की पूरी मैं एक उम्मीद कर सकता हूँ। अब देखिए dunki का जो वर्ल्ड वाइड कलेक्शन है ना, वो भी ऐसा निकल कर आया क्योंकि मेकर्स की तरफ से ही आया। तो मेकर्स ने बताया कि dunki ने अब कुल जमा छह दिनों में टू एट्टी थ्री करोड़ का बिजनेस कर लिया है, जिसमें कि छठे दिन इसका कलेक्शन निकल कर आया है वर्ल्ड वाइड से अगर हम बात करें तो सत्ताईस करोड़ रुपए। अब छठे दिन के लिहाज से अगर हम लोग कलेक्शन देखें वर्ल्ड वाइड का, तो आपको ऐसा जरूर लगेगा कि यार ये तो काफी कम कलेक्शन है। और वहीं अगर हम बात करें छठे दिन के इंडिया कलेक्शन की, तो वो हुआ था साढ़े ग्यारह करोड़। तो ऐसे में वर्ल्ड वाइड में तो ठीक ठाक ही कलेक्शन हो गया है। और इसमें एक बड़ा फैक्टर निकल कर आया है नॉर्थ अमेरिका के कलेक्शन का। नॉर्थ अमेरिका में आ, मतलब बहुत अच्छा परफॉर्म किया dunki ने, और यही एक कारण रहा है कि वहां पर पब्लिक एक बढ़िया तरीके से यहाँ पर रिस्पॉन्स भी दे रही है। सोशल मीडिया हो चाहे वहां के पब्लिक के रिव्यूज निकल कर सामने आ रहे हो, सभी ने भारत की इस मूवी की काफी ज्यादा तारीफें करी हैं। और shah rukh khan की जिस प्रकार की फैन फॉलोइंग है उसको देखते हुए ये बात कहीं से कहीं तक भी ऐसा नहीं है कि गलत लगती है। तो ये एक फैक्ट है जो कि बिल्कुल इस मूवी के साथ है। तो भाई dunki का जो डे सिक्स का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन हुआ वो हुआ टू एट्टी थ्री करोड़ रुपीज, और छठे दिन के हम पूरे टोटल कलेक्शन की बात करें तो वो हुआ है कुल मिलाकर सत्ताईस करोड़ का। तो ये भी एक अच्छा कलेक्शन है और मुझे ऐसा लगता है कि आने वाले समय के लिहाज से कहीं ना कहीं ये एक बढ़िया आधार बनाएगा, जो हम लगातार शुरू से बोल रहे हैं कि ये जो dunki मूवी है ये लंबी रेस की मूवी है, लंबी रेस की मूवी है, काफी दिनों तक चलेगी। तो अगर आपको वाकई में इस मूवी को काफी दिनों तक चलाना है तो भैया यही एक चीज है जो कि काम आने वाली है, तो इस चीज को बिल्कुल पकड़ के बैठना पड़ेगा। वहीं अगर हम बात करें फेक कलेक्शन के बारे में, तो ये काफी बातें चल रही है मार्केट में कि यार फेक कलेक्शन इसका हुआ, फेक कलेक्शन उसका हुआ। तो ऐसे में समझने वाली बात यह है कि फेक कलेक्शन जो है ऐसा नहीं है कि पहली बार कॉर्पोरेट बुकिंग की बात सामने आई है या पहली बार बल्क बुकिंग की बात सामने आई है। अमूमन ऐसा होता है कि ये जो पूरा का पूरा मुद्दा होता है ये पीआर एजेंसीज जो रहती हैं वो संभाल लेती हैं और वो अपने एंड से हर एक चीज़ को प्लान इन प्लान आउट करती हैं। बट यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि ये एक ऐसा हमाम है जहाँ पर कि सब नंगे हैं। मैं ये नहीं बोल रहा कि साउथ की मूवी वाले ये सब काम नहीं करते, या मैं ये नहीं बोल रहा कि नहीं बॉलीवुड वाले बिल्कुल दूध के धुले हुए हैं, बट हाँ ये बात तो है और ये बात हमें माननी भी पड़ेगी कि चाहे साउथ की बात कर लें, बॉलीवुड की बात कर लें, हर कोई यहाँ पर मूवी को चलाने के लिए बैठा है। हर कोई ये चाहता है कि भाई उसको कुछ एक करोड़ ज़्यादा मिल जाए। तो ऐसे में जब बारी बिजनेस की आती है तो साम दाम दंड भेद हर एक चीज़ यहाँ पर अप्लाई होने लगती है। और यही एक कारण है कि इस प्रकार की जो धांधलियां हैं वो लगातार निकलकर सामने भी आती हैं। अब shah rukh khan को लेकर अगर हम बात करें तो भैया shah rukh khan के लिए मुझको समझ में नहीं आता कि आखिर उनको इस तरह की चीज़ें करने की क्या ज़रूरत है। दरअसल स्कूल में या पढ़ाई वाली जगहों पर जब बच्चों को बुली किया जाता है तब वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाते हैं और कहीं ना कहीं यही एक कारण बनता है कि जो नई मूवीज आती हैं, अच्छी मूवीज आती हैं, उनको जब बड़े फिल्म मेकर थोड़ा बहुत भी डरा धमका देते हैं तब वो औने पौने दामों में या तो अपनी मूवी को ओटीटी पर रिलीज कर देते हैं, लेकिन थिएटर से खुद को दूर रखते हैं। अभी कुछ समय पहले ट्वेल्थ फेल करके मूवी आई थी, उस मूवी का कलेक्शन बहुत अच्छा हुआ उसके बजट के हिसाब से, लेकिन जो एक बड़ा रीजन निकल कर सामने आया उस मूवी के चलने का वो ये था कि पब्लिक उससे कनेक्ट कर पाई, और क्योंकि उस मूवी से कनेक्ट कर पाई पब्लिक तो भाई कलेक्शन हमारे सामने है। जाहिर सी बात यह है आज के समय में कि आपके पास एक्टर कोई भी हो, इस बात का कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपके पास में कहानी ऐसी होनी चाहिए जिसमें दम जरूर हो। क्योंकि आज की तारीख में अगर कोई पिता ये बोलता है कि नहीं भैया हमको तो मतलब जैसे करना हम वैसे ही करेंगे, तो आज की तारीख में बच्चे जो है अपना प्रूफ देते हैं। तो ऐसा ही dunki के मेकर्स को भी कहीं ना कहीं अपने दर्शकों को कन्विंस करना पड़ेगा, प्रूव करना पड़ेगा कि नहीं भैया सब कुछ भला चंगा सी। ये चीज़ वाकई में काफ़ी ज़्यादा मायने रखने वाली है, क्योंकि अगर आपका नेटवर्क खराब होगा तो कहीं ना कहीं चीज़ें बद से बदतर होती ही जाएंगी। और यही एक कारण है कि इस समय dunki के इतने अच्छे कलेक्शन ना आने के बावजूद भी पब्लिक उनके साथ बिल्कुल डट के खड़ी हुई। ये एक असली का फैन पावर होता है। क्या कहना है आप लोग इस बारे में कमेंट करके जरूर बताएं। मेरे वीडियो फिलहाल उतना ही। जय हिंद, जय भारत।